नमस्कार सभी साथियों को, मैं screenfixer से राज एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो vedio है, इस vedio में मैं आपको बताऊंगा कि आप बगैर मोबाइल ओपन किए कैसे samsungnote9 का ग्लास चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, इसका ओनली ग्लास क्रैक है, डिस्प्ले इसका प्रॉपर वर्किंग है। तो इस vedio की जो ख़ास बात है, हम इस मोबाइल को खोलेंगे नहीं, withoutopen इसका हम फ्रंट ग्लास हम चेंज करेंगे। जो स्क्रीन का ग्लास होता है, जो स्क्रीन का ग्लास क्रैक हो जाता है, उसको हम चेंज करेंगे। अगर आपका भी कोई भी फ़ोन है जिसकी डिस्प्ले प्रॉपर वर्किंग कर रही है और ओनली ऊपर का ग्लास क्रैक हो गया है, स्क्रीन का ग्लास क्रैक हो गया है, तो आप हमारे पास भेज सकते हैं, हमसे आप ग्लास चेंज करा सकते हैं। चाहे हमारे स्टोर पर आ सकते हैं आप, चाहे आप भारत के किसी भी कोने में हैं तो आप हमें कोरियर कर सकते हैं। तो दोस्तों, vedio में एंड तक बने रहें। इस vedio में पूरी आपको डिटेल से बताऊंगा कि कैसे आप इसका ग्लास चेंज कर सकते हैं। vedio आपको पसंद आए तो vedio को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर आप नए हैं, पहली बार इस vedio को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें ताकि आपसे डेली ऐसी ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो शुरू करते हैं दोस्तों। आपने देखा, मैंने आपको फ़ोन दिखाया, फ़ोन ऑन है। ऑन फ़ोन को हमने सेपरेटर पे रखा है, इसको हीट करना है, हमने 100 पर हीट करना है। 100 पर हीट करने के बाद 1 से 2 मिनट हीट करेंगे। उसके बाद फिर आपने देखा मैंने कैसे ग्लास ब्लास्टर से इसका ग्लास ब्लास्ट किया है। जो ग्लास तोड़ा है मैंने ऊपर से, तोड़ने के बाद फिर मैंने इसमें वायर डालने की जगह बनाई है। आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरीके से मैंने वायर डालने की जगह बनाई है। वायर डालने की जगह बनाने के बाद फिर हम इसमें वायर एंटर करेंगे। किस तरीके से वायर एंटर करना है वो भी आपने देखा होगा। और उसके बाद फिर आपने वायर को धीरे-धीरे चलाना है और इसका धीरे-धीरे आपको ग्लास कटिंग करना है। आप जैसा vedio में देख पा रहे हैं इसी तरीके से आपको काम करना है। दोस्तों, अगर आप तरीके से आप काम करेंगे तो आपका कोई भी काम ख़राब नहीं होगा। अगर इस तरीके को आप फॉलो करते हैं तो आप भी बड़े आराम से ऐसे ही withoutmobileopen किए भी ग्लास चेंज कर सकते हैं। सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, आप यही सारी चीज़ें फॉलो करेंगे तो आप भी बगैर किसी किसी प्रॉब्लम के आप ग्लास चेंज कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं दोस्तों किस तरीके से इसका हम ग्लास कटिंग कर रहे हैं, किस तरीके से ग्लास कटिंग करने के बाद फिर हम इसको क्लीन करेंगे। आप जैसे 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 मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, अगर आप इसी तरीके से आप काम करेंगे तो आप भी काम कर सकते हैं, edge glass बना सकते हैं, edge glassschange कर सकते हैं। edge glassschange करना कोई मुश्किल काम नहीं रह गया है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपके लिए इतनी आसान आसान तरीके आपके लिए लेकर आते हैं। तो edge glassschange करना कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर आप फ्लैट डिस्प्ले का ग्लास चेंज कर रहे हैं तो आप edge glassschange कर सकते हैं। आप वीडियो देखकर भी कर सकते हैं। बहुत सारे भाई, हमारे बहुत सारे भाई हमारी वीडियो देखकर ही एज का ग्लास चेंज कर रहे हैं। तो दोस्तों बहुत खुशी होती है कि हम किसी ना किसी के काम आ रहे हैं। और अगर फिर भी वीडियो देखने के बाद भी जिन भाइयों को डाउट्स हैं, जिन भाइयों को काम करने में प्रॉब्लम आ रही है, जो एज, edge glass नहीं बना पा रहे हैं, जिन्हें डर लगता है, तो दोस्तों आप मात्र तीन से चार दिन की ट्रेनिंग लेकर आप अपना डर निकाल सकते हैं और edge glass प्रॉपर तरीके से बना सकते हैं। दोस्तों श्योरिटी इतनी मैं आपको देता हूं, अगर आप edge glass की ट्रेनिंग के लिए हमारे पास आते हैं और अगर आप edge glass नहीं बना पाते हैं तो दोस्तों पूरी फीस रिफ़ंड होती है, मनी बैक की गारंटी आपको हमारे यहाँ मिलती है। तो दोस्तों इतनी श्योरिटी ही मैं आपको दे सकता हूँ। हंड्रेड वन परसेंट रिजल्ट है दोस्तों। दोस्तों एक भी ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो हमारे यहाँ से edge glass बनाना नहीं सीखा। हर स्टूडेंट प्रैक्टिस करके जाता है, टोटल कॉन्फिडेंस लेके जाता है। तो अगर आपको भी अगर ट्रेनिंग की ज़रूरत है, हमारे किसी भी भाई को ट्रेनिंग की ज़रूरत है, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप हमारे पास आ सकते हैं। दोस्तों आपके लिए बहुत सारी सुविधाएं हमने दे रखी हैं। आपका रहना हमारी तरफ से फ्री रहता है, आपको रहने की कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारे पास आ सकते हैं और बगैर किसी टेंशन के ट्रेनिंग ले सकते हैं। रहना बिल्कुल फ्री है, लाइफ टाइम आपको सपोर्ट भी मिलता है दोस्तों।
सपोर्ट आपको लाइफ टाइम मिलता है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना नंबर दे रखा है, अगर आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत है तो आप मुझे बगैर टेंशन के कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, मेरे से डिटेल ले सकते हैं पूरी। तो दोस्तों देख सकते हैं डिस्प्ले हमने ग्लू क्लीन कर लिया, पूरी डिस्प्ले हमने क्लीन कर ली। क्लीन करने के बाद अब हम इसमें ग्लास लगाएंगे। आप देखना ग्लास भी कैसे लगाना है। दोस्तों अगर आप इस तरीके से काम करेंगे तो 15 से 20 मिनट में आप बिल्कुल फ़ोन का ग्लास रेडी करके कस्टमर को दे सकते हैं। ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसमें। आप अगर इस तरीके से काम करेंगे तो प्रॉपर तरीके से आपका काम होगा। और दोस्तों आप फिनिशिंग ज़रूर देखना इसकी। इसमें दोस्तों फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। अगर आप प्रॉपर तरीके से काम कर रहे हैं बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। आप क्लीनिंग का थोड़ा सा ध्यान रखें, क्लीनिंग आपने प्रॉपर तरीके से करनी है और जिस तरीके से पंचिंग आपको बताई गई है उसी तरीके से आपको पंचिंग करनी है। पंचिंग सेटिंग भी आप मशीन की ज़रूर देख लेना। और आप देख सकते हैं कैसे इसका जो फ्रेम है वो प्रॉपर तरीके से आपको क्लीनिंग करना है। अगर आपका फ्रेम क्लीन नहीं है तो दोस्तों वहाँ से ग्लास पंच नहीं होगा और वहाँ पर आपका बबल रह जाएगा। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपका जो फ्रेम है वो चारों कॉर्नर से प्रॉपर होना चाहिए, कहीं से कॉर्नर से कोई डेंट नहीं होना चाहिए। अगर आप withoutopen अगर आप ग्लास चेंज कर रहे हैं तो इन चीज़ों का आपको ध्यान बहुत रखना है। अगर फ्रेम ख़राब है, फ्रेम में डेंट है तो आप इन फ्रेम पंचिंग ना करें, आप withoutopen ना करें। तो आप उसे पहले फ्रेम से बाहर निकाल लें डिस्प्ले को, उसके बाद पंचिंग करें। क्योंकि दोस्तों अगर डेंट रहेगा आप पंच करेंगे तो आपका ग्लास टूट सकता है। ग्लास अगर नहीं टूटेगा तो दोस्तों बबल भी रह सकता है, क्योंकि दोस्तों वहाँ से ग्लास बैठेगा नहीं तो ग्लास में बबल आने का चांस रहेगा। और बबल वाला डिस्प्ले दोस्तों बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, तो ऐसा काम ना करें आप। अब दोस्तों देख सकते हैं ये जो पन्नी है वो हमें डालनी है नीचे, क्योंकि दोस्तों अगर हम नीचे पन्नी नहीं डालेंगे तो यहाँ से डिस्प्ले हमारे नीचे बैठी रहती है, क्योंकि नीचे हमारा डिस्प्ले नहीं चिपका होता है। तो इसको हम थोड़ा सा ऊपर उठाने के लिए हम पन्नी डालते हैं। पन्नी डालने का यही कारण है कि वहाँ से हमारी डिस्प्ले थोड़ी सी उठ जाए, जब हम पंच करें तो वहाँ पे प्रॉपर लैमिनेट हो जाए। अगर लैमिनेट नहीं होगा तो फिर वहाँ पे वो बबल शो करेगा और बबल वो नहीं जाएगा, क्योंकि वहाँ पे लैमिनेट नहीं हुआ है। और देखिए दोस्तों मैं ऊपर ग्लू भी लगा रहा हूँ, आप ग्लू पहले लगा सकते हैं, ऊपर आप ग्लू लगा लें। ग्लू लगाने के बाद आप ग्लास बिठाएं और ग्लास दोस्तों आप कंफर्म कर लें कि चारों कॉर्नर से आपका ग्लास प्रॉपर बैठा हुआ है।
चारों कॉर्नर से ग्लास प्रॉपर बैठा होना चाहिए। अगर किसी भी कॉर्नर से आपका ग्लास नहीं बैठा है तो आप श्योर कर लें कि आपका ग्लास बैठा है या नहीं बैठा, नहीं तो ग्लास टूट जाएगा, ग्लास क्रैक हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मैंने ब्लैक मैट लिया है, ब्लैक मैट पर मैंने ये फ़ोन रख दिया है। फ़ोन हमने, मैं आपको दोबारा बता दूं, फ़ोन हमने ओपन नहीं किया है, फ़ोन हमने खोला नहीं है, हमने एज it is हमने मशीन में डाला है। तो आप देख सकते हैं, सेटिंग भी आप देख लें कैसे आपको मशीन की सेटिंग करनी है और कैसे आपको पंचिंग करनी है। और उम्मीद मैं दोस्तों यही करता हूँ कि इस vedio से आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा, कुछ ना कुछ तो सीखने को ज़रूर मिलेगा। और अगर किसी भी भाई को कुछ भी सीखने को मिला हो तो लाइक तो आप ज़रूर करें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत सारे भाई हमारा vedio देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, आपका साथ रहेगा, आपका मोटिवेशन रहेगा तो दोस्तों हम ऐसे ही आगे भी वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहेंगे। दोस्तों vedio को लाइक नहीं आते हैं, ज़्यादा आप कमेंट में पूछते भी नहीं हैं, ज़्यादा आप चैनल को शेयर भी नहीं करते हैं, vedio को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी नहीं करते हैं, तो दोस्तों दिल नहीं करता vedio बनाने का, क्योंकि दोस्तों vedio बनाने में बहुत मेहनत लगती है और हम आपके लिए मेहनत करते हैं, और अगर आप ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो हमारी vedio बनाने का कोई मकसद नहीं है। तो इसलिए आपसे गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा vedio को शेयर किया करें। आप मुझे कमेंट में बताया करें कि आपको ये vedio कैसा लगा है, इस vedio से आपको क्या सीखने को मिला है। तो अब दोस्तों इसको बबल से मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। और दोस्तों इस का फिनिशिंग मुझे आप ज़रूर कमेंट में मुझे लिखकर आप बताएंगे कि आपको इस फ़ोन की जो पंचिंग है और जो इसकी फिनिशिंग है, तो वो फिनिशिंग आपको कैसी लगी है और ये vedio आपको कैसा लगा है, इस vedio से आपको क्या सीखने को मिला है, आप मुझे ज़रूर बताना। और मैं अभी आपको इसकी फिनिशिंग दिखाता हूँ और आप देख सकते हैं बबल दोस्तों एक भी नहीं है, सिंगल डॉट भी नहीं है, एक भी आपको बबल देखने को नहीं मिलेगा। प्रॉपर फिनिशिंग के साथ डिस्प्ले बनी है, आप देख सकते हैं। एक भी आपको बबल का कोई भी अंश भी नहीं नज़र आएगा, क्योंकि दोस्तों इस तरीके से आपने काम किया तो आपका कोई भी बबल नहीं आता। कैमरा भी दोस्तों बहुत सारी शिकायतें रहती हैं, कैमरा ख़राब हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप दो से तीन मिनट बबल में रखें। तो आज के लिए thank you.